Hello friends, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। तो आज ये मेरे पास batch sheet है RMC की। RMC मतलब रेडी मिक्स कंक्रीट। तो जब भी हम RMC ऑर्डर करते हैं अपनी साइट पर, तो हमें जो टैक्स इनवॉइस होता है या फिर डिलीवरी चालान जो होता है, उसके पीछे ये साथ में हमें ये batch sheet मिल जाती है। अब मैं पूरा डिटेल में आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि इसके अंदर जितनी भी वैल्यूज़ दी गई हैं यहाँ पे, सीमेंट, admixture, बाद में फिर यहाँ पर उसकी डेट दी गई है, load start time, end time, जो भी जितनी भी डिटेल है इसके अंदर मैं पूरा आपको इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक कर देना, और अगर मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आप अगर आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं मिक्स डिज़ाइन क्या होता है। मिक्स डिज़ाइन में क्या होता है, हम जब भी किसी ग्रेड का कंक्रीट बनाते हैं तभी हम जो डिज़ाइन के हिसाब से जो भी हमें प्रोपोर्शन मिलता है सीमेंट का, सैंड का, एग्रीगेट का, जो केजीज में प्रोपोर्शन मिलता है, वो हम उतने ही क्वांटिटी में जब मिक्स करते हैं तो हमें वो ग्रेड का कंक्रीट मिल जाता है। तो अभी जो रेडी मिक्स कंक्रीट होता है वो बनता है बैचिंग प्लांट में। तो बैचिंग प्लांट में क्या होता है, सारे मटेरियल्स मतलब सीमेंट, एग्रीगेट, फाइन एग्रीगेट, जितना भी मटेरियल जो कंक्रीट में लगने वाला है वो पूरा स्टैक में पड़ा हुआ रहता है। अब ये मटेरियल जो होता है वो लिया जाता है एक कंप्यूटर प्रोग्राम के थ्रू। तो ये कंप्यूटर का काम क्या होता है कि जितना डिज़ाइन में आपके जो क्वांटिटीज़ दी गई है उतनी क्वांटिटी का मटेरियल लोड करना और उसको मिक्स करना और आपको रेडीमेड कंक्रीट बनाकर देना, ये होता है काम उस कंप्यूटर का। तो अभी आपको कंप्यूटर में क्या करना होता है, जो भी आपकी डिज़ाइन वैल्यूज़ होती है, सपोज मुझे एम थर्टी का अगर मिक्स डिज़ाइन करना है तो मुझे, मैं जब मेरा डिज़ाइन बन जाएगा तो उसके अंदर मुझे वैल्यूज़ मिल जाएगी कि सीमेंट मुझे इतना केजी लेना है, सैंड इतना केजी, एग्रीगेट इतना इतना केजी, जो भी रहेगा वैल्यूज़ वो मुझे मिल जाएगी। अब ये वैल्यूज़ आप किधर फीड करोगे, उस कंप्यूटर के अंदर। तो जब भी आप उस कंप्यूटर को बोलोगे कि मुझे ये, ये आ, मतलब ग्रेड का कंक्रीट चाहिए, तो वो ऑटोमेटिकली जो डेटा अपना निकालेगा और उस तरह का मतलब कंक्रीट को बैच करके आपको रेडीमेड करके दे देता है। तो उस चीज़ को रिकॉर्ड किया जाता है इस batch sheet के ऊपर। तो जो कंप्यूटर जितना भी क्वांटिटी में मटेरियल को लोड करता है वो यहाँ पर उसको केजी केजीज में आपको शो कर देगा। अब मैं डिटेल में आपको बताता हूँ यहाँ पे क्या क्या दिया गया है। अभी यहाँ पर टॉप पे तो उस वेंडर का जहाँ से आपने कंक्रीट ऑर्डर किया वो अपना नाम लिख देगा वहाँ ऊपर। फिर बाद में यहाँ पे आप स्टार्टिंग में देख सकते हो लोड स्टार्ट टाइम लिखा है। लोड स्टार्ट टाइम मतलब जब आपने बैचिंग की शुरुआत की, मतलब पहला बैच जब भी आप शुरू करते हो तो वो होगा आपका लोड का start time. Load end time मतलब जब भी आपकी जो फाइनल बैच कंप्लीट हो गई कंक्रीट की, उसको बोलेंगे लोड एंड टाइम। ठीक है। तो क्या होता है कभी कभी जब भी अगर आपको सपोज पाँच एम क्यूब का कंक्रीट तैयार करना है तो जो बैचिंग प्लांट होती है उसकी कैपेसिटी होगी शायद से वन एम क्यूब, ठीक है, एट ए टाइम वो वन एम क्यूब ही बना लेता है, तो उसे पाँच मरतबा one M cube one M cube बनाना पड़ेगा जब जाके पाँच एम क्यूब होगा। तो एक एम क्यूब का मतलब एक बैच बन जाता है, ठीक है। तो स्टार्ट टाइम अगर मेरा 1455 है तो एंड टाइम हो गया उसका 15.8, तो मतलब लगभग इसको लग गए कुछ 18 मिनट टोटल क्वांटिटी तैयार करने के लिए। फिर उसके बाद में ट्रक नंबर भी दिया रहेगा, जो भी आपका टीएम होगा ट्रांजिट मिक्सर, उसका नंबर यहाँ पे दिया हुआ होगा आपको। तो इससे आप कंपेयर कर सकते हो कि जो भी गाड़ी आपके पास आई है उसके अंदर वही कंक्रीट है या नहीं है। फिर यहाँ पे आप देख सकते हो लोड साइज लिखा गया है, मतलब ये आपकी ऑर्डर्ड क्वांटिटी, मतलब आपको 6 एम क्यूब तैयार करना है। उसके बाद में यहाँ पे डेट दी गई है, मतलब इस डेट को ये बैचिंग हुई है। फिर हम सीधा बढ़ते हैं जो डिज़ाइन क्राइटेरिया है हमारा यहाँ पर। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में सारे मटेरियल्स के नाम दिए गए जो भी इसके अंदर ऐड हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर लिखा है डिज़ाइन क्वांटिटी, फिर यहाँ पर लिखा है रिक्वायर्ड क्वांटिटी और यहाँ पे लिखा है बैच्ड क्वांटिटी। अब डिज़ाइन क्वांटिटी क्या है, जब भी आप RMC वेंडर से कंक्रीट आप लेते हो तो आप क्या करोगे, आप उसको बोलोगे कि मुझे एम टेन से लेके एम फोर्टी तक या फिर जो भी आपका ग्रेड का रिक्वायरमेंट होगा वो आप उसको बोलोगे कि मुझे ये ग्रेड का कंक्रीट चाहिए। तो वो क्या करेगा, उसके जो भी डिज़ाइन रेडी होगी उसके पास वो आपको भेजेगा। तो आप क्या करोगे, उसको अप्रूव करोगे, ठीक है। तो अगर आपको ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे सीमेंट थोड़ा इसने ज़्यादा ऐड किया है, मुझे थोड़ा फ्लाई ऐश बढ़ाना है तो ताकि मेरा कॉस्ट थोड़ा कम हो जाए, तो आप उसको उस तरह से वेरिएशन करके बोल सकते हो, ताकि आपका जो फ्लाई ऐश कंटेंट वहाँ पे थोड़ा बढ़ जाएगा और सीमेंट कंटेंट थोड़ा कम हो जाएगा, इससे कि आपकी कॉस्ट की सेविंग हो जाती है। तो क्या करेगा वो उस हिसाब से आपके लिए उस तरह से डिज़ाइन को कम कस्टमाइज़ कर देगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये डिज़ाइन क्वांटिटी मतलब जो अप्रूव्ड आपने किया है आपके प्रोजेक्ट के लिए, ठीक है। तो मेरा डिज़ाइन क्वांटिटी मतलब पर एम क्यूब की क्वांटिटी यहाँ पे दी गई है कि सीमेंट मुझे लेना है 350 फिफ्टी के जी पर मीटर क्यूब और मुझे फ्लाई ऐश लेना है 120 के जी पर मीटर क्यूब। अब मैं इन दोनों का ऐड करूंगा अगर 350 प्लस 120 तो मुझे मिलता है फोर सेवेंटी के जीज पर क्यूबिक मीटर, मतलब टोटल सीमेंट सीमेंटिशियस होगा मेरा 470 के जी पर मीटर क्यूब, ठीक है। और ये ग्रेड भी यहाँ पर दिया रहता है इस बैच का, यहाँ पर आप देख सकते हो एम थर्टी ग्रेड का कंक्रीट की बैचिंग हुई है इसके अंदर। फिर बाद में आप यहाँ पे देख सकते हो वाटर कितना डाला है 160 के जी का। फिर admixture देख सकते हो आप, सिक्स के जी admixture डालना है, तो ये पर एम क्यूब की क्वांटिटी है, ठीक है। फिर similarly manufactured S A I लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है मैन्युफैक्चर्ड सैंड। जैसे कि आप जानते हो कि बड़े बड़े सिटीज़ के अंदर हम रिवर सैंड नहीं यूज़ करते क्योंकि कंजम्पशन बहुत ज़्यादा होता है रिवर सैंड का, तो वहाँ पे गवर्नमेंट ने कैप लगा के रखा है, तो इसीलिए हम यहाँ पे मैन्युफैक्चर्ड सैंड यानी क्रश्ड सैंड यूज़ करते हैं। फिर टेन एम एम एग्रीगेट का क्वान्टिटी, फिर ट्वेंटी एम एम एग्रीगेट का क्वान्टिटी। तो अभी आप ये सब वैल्यू जो आप देख सकते हो यहाँ पर वो है पर एम क्यूब की क्वांटिटी। और रिक्वायर्ड क्वांटिटी मतलब क्या, इतना क्यूबिक मीटर मुझे अगर तैयार करना है तो मुझे इतनी क्वांटिटी लगेगी। तो सिंपली यहाँ पर 808 को 6 से मल्टीप्लाई किया है तो आपको रिक्वायर्ड क्वांटिटी मिल जाती है 4703 केजीज, मतलब आपको 6 एम क्यूब में इतना केजी सैंड आपको डालना है। सिमिलरली सीमेंट आपको कितना डालना है, 350 मल्टीप्लाइड बाय 6 यानी 2100 केजी आपको उसमें सैंड डालना है, ठीक है। अभी आपको बताता हूँ मैं कि बैच्ड क्वांटिटी क्या होती है। अभी जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर सीमेंट 350 केजी पर मीटर क्यूब था, 2100 केजी हमें 6 एम क्यूब तैयार करने के लिए लगता है।
और हमने कितना लिया? 2105 केजी मतलब पाँच के जी हमने सीमेंट को ज़्यादा लिया है। तो जैसे कि आप देख सकते हो सिमिलरली यहाँ पर फ्लाई ऐश का भी वैल्यूज दिया गया सात सौ बीस के जी मुझे लेना था रिक्वायर्ड लेकिन कंप्यूटर ने कितना बैच किया टोटल thirty six point two eight मतलब पॉइंट टू एट के जी उसने एक्स्ट्रा बैच किया है। इसी तरह पे वेरिएशन दिया हुआ उसका मतलब उसने ज़्यादा बैचिंग किया या कम बैचिंग किया जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो सैंड जो है उसने ज़्यादा बैच किया है पॉइंट एट टू परसेंट ज़्यादा किया है, और यहाँ पर ट्वेंटी एम जो एग्रीगेट्स है यहाँ पे उसने पॉइंट फोर टू परसेंट कम बैच किया है। सिमिलरली जितने भी यहाँ पे मटेरियल है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो अभी आपको ये समझ में आ गया रहेगा कि ये जो रिक्वायर्ड क्वांटिटी होती है और बैच क्वांटिटी की होती है वो क्या होती है। अभी यहाँ पे आप नीचे देख सकते हो number of batches number of batches चार है मतलब चार बार ये बैचिंग हुई है। तो मतलब छः एम क्यूब कंप्लीट करने के लिए उसको चार बार कंक्रीट को बैच करना पड़ा, जब जाके उसका छः एम क्यूब पूरा हुआ। मैं एक दूसरा batch sheet भी बताऊँगा जिसके अंदर दिखाया गया है पर बैच में कितना क्वांटिटी लिया हुआ है। फिलहाल हम ये ईजी जो एक अंडरस्टैंडेबल मैनर में दिया गया वहाँ देख लेते हैं। फिर आप देख सकते हो डिज़ाइन वाटर सीमेंट रेशियो कितना है। पॉइंट थ्री फोर मतलब इसके हिसाब से, डिज़ाइन क्वान्टिटी के हिसाब से, और ये वाटर सीमेंट रेशियो आपका एक्चुअल है। तो ये आप सिंपली कंपेयर कर सकते हो। आपको सिर्फ क्या करना है, टोटल सीमेंट कंटेंट होगा आपका जो भी, ठीक है, वो दे, देखना कितना है, और जो आपका टोटल वाटर जो भी आपने लिया है वो कितना है वो देखना है आपको। तो अगर आपको वाटर सीमेंट रेशियो कैलकुलेट करना है तो आप क्या करोगे, जो टोटल सीमेंट कंटेंट है आपका वो निकालना है आपको पहले कितना है। जैसे 350 प्लस 120 470 होता है, ठीक है, और वाटर मेरा है 160, तो वाटर डिवाइडेड बाय सीमेंट आपको मिल जाएगा 0.34, यानी 160 डिवाइड बाय 470 आप अगर करोगे तो आपको 0.34 का वाटर सीमेंट रेशियो मिल जाएगा। और ये होगा आपका जो डिज़ाइन वाटर सीमेंट रेशियो, ठीक है। अब आपको बताता हूँ मैं एक्चुअल कैसा मिलेगा आपको। तो जैसे कि आप जानते हो जब भी आपका जो एग्रीगेट होता है, सैंड होता है, उसके अंदर थोड़ा बहुत मॉइस्चर पहले से हो जाता है, क्योंकि क्या होता है RMC प्लांट में डस्ट वगैरह भी उड़ती है, तो वो लोग भी उसके बाद पानी स्प्रिंकल करते रहते हैं, और जनरली भी उसका जो सरफेस पे थोड़ा ड्राई दिखेगा आपको, लेकिन जो इंटरनल एरिया होता है एग्रीगेट का वो थोड़ा हमेशा मॉइस्चर उसके अंदर ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर आपको मॉइस्चर का करेक्शन करना पड़ता है। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे परसेंटेज मॉइस्चर उसने माइनस किया हुआ है, तो ये करेक्शन किया गया है। मतलब अगर आप मैन्युफैक्चर्ड सैंड ले रहे हो तो वहाँ पे उसके अंदर पॉइंट माइनस थ्री परसेंट उसके अंदर मॉइस्चर अवेलेबल है, तो उतना पानी हमें उसका टोटल क्वांटिटी में से माइनस करना पड़ेगा। मतलब फोर सेवन फोर वन का three percent one forty one K G आता है, यानी वन फोर्टी वन लीटर्स हमें पानी माइनस करना पड़ेगा वहाँ से। सिमिलरली अगर आप ट्वेंटी एम का एग्रीगेट ले रहे हो, टेन एम का एग्रीगेट ले रहे हो, तो उसमें minus one point five percent moisture उन्होंने कंसिडर किया है। अब ये ये लोग हमेशा ये इस वैल्यूज़ को नहीं लेंगे थ्री परसेंट और वन पॉइंट फाइव परसेंट वो चेंज होते रहता है। अगर रेनी सीज़न है तो वहाँ पे थोड़ा वो लोग मॉइस्चर कंटेंट को थोड़ा अज्यूम ज़्यादा कर लेते हैं और जब ड्राई सीज़न होता है वहाँ पे थोड़ा कम अज्यूम कर लेते हैं। तो ये यहाँ पर इस, आप देख सकते हो माइनस थ्री परसेंट एडजस्टमेंट किया है सैंड के लिए और minus one point five percent adjustment किया हुआ है टेन एम एम और ट्वेंटी एम एम एग्रीगेट के लिए। तो आप जैसे देख सकते हो इतना परसेंटेज पानी ज़्यादा है सैंड के अंदर और एग्रीगेट के अंदर। तो अभी हमें क्या करना है, हमने तो पानी लिया वन वन नाइन फोर के जीज, ठीक है। अभी ये वन वन नाइन फोर के जीज प्लस अगर मैं ये एडजस्टमेंट नहीं करता हूँ तो ये प्लस ये इतना पानी ज़्यादा हो जाएगा मेरे बैच के अंदर, जिससे कि मेरा वाटर सीमेंट रेशियो भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। लेकिन मुझे पॉइंट थ्री फोर का मेंटेन करना है यहाँ पे रेशियो। तो मैं क्या करूँगा, वन वन नाइन फोर जो के जी मैंने पानी लिया हूँ, ठीक है, उसमें से माइनस करूँगा one forty one minus sixty four minus thirty, ठीक है। तो ये सब माइनस करने के बाद मुझे एक्चुअल जो वाटर मिलेगा वो नाइन सिक्सटी लीटर्स का मिलेगा। तो कंप्यूटर क्या करेगा, ये ऑटोमेटिकली इसको एडजस्ट कर देगा, ठीक है, जो लोडिंग के टाइम पे। तो क्या हो जाएगा, पानी जब वो लेगा, बैचिंग, पानी के बैचिंग करेगा तो वो वन वन नाइन फोर के जीज नहीं लेगा, बल्कि वो कितना लेगा, नाइन सिक्सटी लीटर्स लेगा। तो ये आपको देखना पड़ेगा कि मॉइस्चर करेक्शन पूरी तरह से हुआ है या नहीं हुआ है। तो सिंपली अगर आपको एक्चुअल वाटर सीमेंट रेशियो निकालना है तो क्या करोगे आप, नाइन सिक्सटी, ठीक है, ये वाटर जो भी रहेगा डिवाइडेड बाय आपका जो बैच्ड सीमेंट कंटेंट है, यानी two one zero five cement plus seven one four जो आपका है फ्लाई ऐश, यानी नाइन सिक्सटी, ठीक है, डिवाइडेड बाय टू एट वन नाइन जो आपका सीमेंटिशियस है, तो आपको वाटर सीमेंट रेशियो जो एक्चुअल मिल जाएगा वो मिल जाएगा पॉइंट थ्री फोर का, ठीक है। अभी आपको ये चेक करने आ गया कि बैच क्वांटिटी कैसे चेक करते हैं और वाटर सीमेंट रेशियो कैसे चेक करते हैं एक batch sheet के अंदर। अभी और एक चीज़ इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, वो होता है admixture. तो admixture देखना भी बहुत ही ज़रूरी होता है। तो क्या होता है जनरली जब भी हम RMC मंगवाते हैं तो उसका रिटेंशन टाइम जो होता है चार घंटे का, तो हम इसके अंदर रिटार्डिंग सुपर प्लास्टिसाइजर डालते हैं, मतलब वर्केबिलिटी ज़्यादा मिलती भी है, प्लस साथ में क्या हो जाता है कि इनिशियल सेटिंग टाइम थोड़ा बढ़ जाता है, यानी रिटार्डिंग इफेक्ट कंक्रीट के अंदर आ जाता है। तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं रिटार्डिंग सुपर प्लास्टिसाइजर। अभी इसकी भी सर्टेन क्राइटेरियाज है, ठीक है। अगर आपको चार घंटे का रिटेंशन चाहिए तो आपको 1.2 परसेंट तक के ही admixture यूज़ करना है in terms of total cementitious, ठीक है। तो अभी ये आप कैसे चेक करोगे कि 1.2 परसेंट से ज़्यादा नहीं यूज़ किया, क्योंकि अगर 1.2 परसेंट से ज़्यादा अगर यूज़ करोगे आप तो कंक्रीट आपका बहुत मतलब बहुत ही ज़्यादा पतला हो जाएगा और चांसेस ये हो सकते हैं कि ओवरडोजिंग हो सकती है। ओवरडोजिंग अगर हो जाती है तो आपका क्या हो जाएगा, पूरा सेग्रीगेशन हो जाता है, मतलब सीमेंट स्लरी अलग हो जाता है और एग्रीगेट आपके अलग हो जाते हैं। तो आपको ये इंश्योर करना है कि अगर तीन घंटे का रिटेंशन चाहिए आपको तो एटलीस्ट 1.2 परसेंट ही आपको परसेंटेज में आपको admixture लेना है। अभी रिटेंशन टाइम आप कैसा देखोगे? अभी लोड स्टार्ट टाइम कभी किया उसने? दो बजकर पचपन मिनट पे उसने लोडिंग स्टार्ट किया, ठीक है? तो दो बजकर पचपन मिनट से आगे चार घंटा आपको ऐड करना है, क्योंकि कंक्रीट की जो वर्केबिलिटी है मतलब प्लास्टिसिटी है, वो अगले चार घंटे तक के ही आपके पास अवेलेबल रहेगी। मतलब एक घंटा वो लोग ट्रांजिट टाइम मतलब आपके प्लांट से लेके साइट पर आने तक के एक घंटा अज्यूम कर लेते हैं और साइट पर आने के बाद तीन घंटा कंक्रीट चलेगा, वो ये लोग अज्यूम कर लेते हैं प्लांट वाले। तो ये टोटल चार घंटा चलना चाहिए वो हिसाब से अगर आप देख सकते हो यहाँ पे दो पचपन का टाइमिंग दिया हुआ है तो मतलब छः पचपन तक के ये कंक्रीट मतलब एक प्लास्टिक स्टेट में रहेगा, उसके बाद में क्या हो जाएगा, उसका स्लम ड्रॉप होने लगेगा, यानी वर्केबिलिटी उसकी कम होने लगेगी, या फिर मैं बोल सकता हूँ कि उसका इनिशियल सेटिंग टाइम चालू होने लग जाएगा। ठीक है? तो अब ये चेक कैसे करना है, देखो, अभी टोटल admixture मुझे लेना था सिक्स के ठीक है? Divided by three fifty plus one twenty जो सीमेंटिशियस कंटेंट है। तो आपको रिक्वायर्ड मिल जाएगा मतलब डिज़ाइन क्वांटिटी के हिसाब से मुझे इतना परसेंटेज लेना है, ठीक है? तो एक्चुअल सीधा मैं एक्चुअल आपको दिखा देता हूँ कि एक्चुअल हमने कितना admixture लिया है in terms of total cementitious तो मेरा admixture है thirty six point two eight ठीक है? Divided by two one zero five plus seven one four ये दोनों सीमेंटिशियस है, ठीक है? सीमेंट प्लस फ्लाई ऐश तो अगर मैं इसको ऐड कर लेता हूँ और डिवाइड कर देता हूँ तो मुझे मिलेगा। तो ये मुझे लगभग आ रहा है one point two eight percent आ रहा है। लेकिन मेरा जो रिक्वायर्ड डिज़ाइन क्वांटिटी के हिसाब से वन पॉइंट टू परसेंट है। लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा है तो ये चलेगा, इतना ज़्यादा नहीं है। लेकिन अगर आपका 1.5 आ रहा है 1.7 आ रहा है 2 परसेंट आ रहा है मतलब ओवरडोजिंग हो गई है यहाँ पर। आपका कंक्रीट शायद ऐसा भी हो सकता है कि इतना ज़्यादा रिटार्डर उसके अंदर ऐड हो गया है कि वो अगले सात आठ घंटे तक सेट ही नहीं होगा। और यहाँ पर अगर आप कॉलम वगैरह अगर कास्ट कर रहे हो उस टाइप के कंक्रीट से तो आपके दूसरे दिन तक के भी कंक्रीट गीला ही रहेगा, आप उसके फॉर्म वर्क निकाल ही नहीं पाओगे। ठीक है? तो ये सब देखना होता है आपको। admixture मैंने आपको बता दिया। फिर सीमेंटिशियस कंटेंट आपको देखना है कि उतना ही आया है या नहीं आया है। उसके बाद में आपको क्वांटिटी वगैरह चेक करना है। तो ये एक स्टैंडर्ड batch sheet था, इसके अंदर आपको मैंने सब कुछ बता दिया हो। अभी आपको मैं थोड़ा एक कॉम्प्लिकेटेड फॉर्म में दिखाता हूँ, उसमें हर एक बैच में कितना लिया गया है वो भी दिखाया होता है। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। इनिशियली मुझे भी समझ में नहीं आया था मतलब कैसा इसको रीड करना है। तो यहाँ पे सीमेंट आप देख सकते हो, यहाँ पे एक कॉलम दिया थ्री फिफ्टी के जी सीमेंट लेना है डिज़ाइन क्वांटिटी के हिसाब से, और वन ट्वेंटी के जी फ्लाई ऐश ठीक है? मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं घुसूंगा, लेकिन मैं दिखाऊंगा आपको कि मतलब बैच कैसा किया गया है। तो यहाँ पे तीन बैच लिए गए और एक बैच का साइज़ यहाँ पे उन्होंने लिखा है कि अगर पाँच एम क्यूब का मेरा क्वांटिटी रिक्वायर्ड है तो मैंने एक बैच बनाया one point six seven cubic metre का। तो उसी तरह से यहाँ पर लोग ने तीन बैच बनाए हैं, ठीक है? तो पहले बैच में सिक्स फिफ्टी नाइन के जीज़ लिया, और फिर सिक्स सिक्सटी थ्री के जी लिया, फिर थ्री पॉइंट एट के जी लिया, ठीक है?
तो यहाँ पे आप तीनों बैच देख सकते हैं किस तरह की है। ये एग्रीगेट का कॉलम है, बाद में सीमेंट का कॉलम इस जगह पे दिया गया है। पहले 583 के जी लिया, बाद में 581 के जी लिया पहले बैच के लिए। सिमिलरली दूसरे बैच के लिए भी उतने लिया है, तीसरे बैच के लिए भी उतने लिया है। तो ये इस तरह का कुछ होता है। बाद में फिर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आपको चेक करनी होती है, वो मैं आपको बताता हूँ। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो 15032 के जीज एक्चुअल लोड यहाँ पे लिखा हुआ है। तो एक्चुअल लोड मतलब इतना क्वांटिटी का टोटल वेट आपकी गाड़ी में लोड हो गया है। तो आपको ये बहुत ज़रूरी है देखना कि उतना ही केजी आपके पास आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो एक्चुअल लोड पंद्रह हज़ार किलो दिया है कुछ तो, मतलब ये सारा जो बैच किया है इन्होंने, तो इनको सबको मैं ऐड करूँगा अगर, तो मुझे मिलेगा पंद्रह सौ, पंद्रह हज़ार के जीज, यानी पंद्रह टन के आसपास ये हो गया है। तो आप इसको कंपेयर कर सकते हो सिंपली किससे, जो एक्चुअल वेट आपका गाड़ी के अंदर है, ठीक है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो, RMC वेंडर को बोल सकते हो कि मुझे गाड़ी का वजन करवा कर भेजना साइड पे, तो और, और वेट स्लिप पे जो भी वेट आएगा नेट वेट, आप उसको इससे कंपेयर करके देख सकते हो कि उतना ही क्वांटिटी आपके पास आया है या नहीं आया है। और अगर आपके पास वेट स्लिप नहीं है तो आप सिंपल एक तरीका अपना सकते हो। आपको पता है छः एम क्यूब लोड हुआ है गाड़ी के अंदर, तो आप क्या करोगे, छः M cube multiplied by unit weight कितना कंक्रीट का, चौबीस सौ के जी पर मीटर क्यूब, तो सिक्स इंटू चौबीस सौ करोगे तो आपको मिलेगा चौदह हज़ार चार सौ के जीज। अब ये चौदह हज़ार चार सौ के जी इस हिसाब से, सिक्स एम क्यूब के हिसाब से, और चौबीस सौ डेंसिटी हमने एज्यूम किया है, लेकिन आपने कितना लोड किया है पंद्रह हज़ार, मतलब वो उससे ज़्यादा ही आ रहा है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपके पास टोटल छः एम क्यूब ही कंक्रीट आया है। तो I hope ये आपको समझ में आ गया रहेगा, काफ़ी डिटेल में था ये। एंड वीडियो अच्छा लगा तो मेरी वीडियो को लाइक कर देना, एंड इसी तरह की और वीडियोस में लाते रहता हूँ मेरे चैनल के ऊपर, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना एंड इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना। तो फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, फिर से मुलाकात होगी अगले वीडियो में।